इसी software company में कई सालों से काम कर रहा था उसी company में नेहा नाम की लड़की भी काम करती थी दोनों ही एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे एक दिन नेहा रोहित से कहती है रोहित कब तक हम एक दूसरे से ऐसे ही मिलते रहेंगे मुझे लगता है कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए रोहित मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो और अगर तुम्हारे मम्मी पापा ने मुझे पसंद ने किया और तुम्हारी शादी मुझे नहीं कर आई तो देखना मैं अपनी जान देदूँगे रोहित नेहा की बात सुनकर जोर-जोर से हसने लगता है और बोलता है तुम सच में मुझसे इतना जादा प्यार करती हो हाँ हाँ सच में और अगर गलती से भी तुमने मुझसे शादी करने से इंकार कर दिया तो मैं सच में अपनी जान दे दूगी और देखना भूद बन कर तुम्हें सताओंगी रोहित हसते हुए नेहा से बोलता है अरे बाप रे आज मालुम हो गया कि तुम मुझसे कितना प्यार करती हो रोहित तुम तो अपने ममी पापा से हमारी शादी की बात कर लोगे पर मेरे मापिताजी का क्या वो दोनों तो गाउं में रहते हैं और जब तक वो तुमसे मिलकर तुम्हारे बारे में सब जान नहीं लेते तब तक वो हमारी शादी के लिए हान ही करेंगे अरे तो उसमें क्या है मैं तुम्हारे गाउं जाकर उनसे तुम्हारा हाथ मांग लूँगा क्यों एक है ना मेरे पिता जी थोड़े गुस्से वाले हैं इसलिए मैं आफिस से कुछ दिनों की छुटी लेकर गाउं चली जाती हूँ बेटी तुम शेहर में अकेली रहती हो इसलिए हम दोनों को तुम्हारी बहुत चिंता रहती है पहले मैं रोहिटे को देख लूँ उससे मिल लूँ तभी मैं शादी के लिए हा गरूंगा जी पिताजी रोहिट दो दिन बाद आप दोनों से मिलने गाउंवा रहा है तब अच्छे से उस से मिल ले ना तब ही नेहा की मा नेहा के लिए खाना ले आती है नेहा मा से बोलती है मा गाउं के रास्ते में कुछ लोग अजीब सी बात कर रहे थे अजीब सी बात? हाँ किसी शैतान भेडिये की बात क्या बताओं बेटी इस गाउं के जंगल में जाने कहां से एक शैतान भेडिया आ गया है और वो पूरन मासी वाले दिन जिस किसी इनसान को काट ले तो वो भी भेडिया बन जाता है वो इनसान रात को भेडिये के रूप में रहता है पर सुबह होते ही फिर इनसान बन जाता है और कहते हैं कि आने वाली हर पूर्णिमा को वो इनसान भेडिये का रूप ले लेता है नेहा मा की ये बात सुनकर बहुत घबरा जाती है दो दिन बाद पूर्णिमा की रात है इसलिए गाउं वाले उस भेडिये की बात कर रहे होंगे हे भगवान दो दिन बाद तो रोहित गाउं आने वाला है हे भगवान रोहित की रक्षा करना दो दिन बाद रोहित नेहा की गाउं जाता है गाउं पहुँचते हुए उसे काफी रात हो जाती है और रोहित जंगल में अपना रास्ता भटक जाता है कि तभी जंगल में से उसे भेडिये के जोर-जोर से चिलाने की आवाजे आने लगती है रोहित बहुत डर जाता है कि तभी सामने से एक भेडिया आता दिखाई देता है भेडिये को देखकर रोहित के होश उड़ जाते है और वो भेडिया रोहित को काट लेता है भेडिये के काटते ही रोहित भी कुछी देर में एक भेडिया बन जाता है और जोर-जोर से डरावनी आवाजे निकाल कर रोने लगता है जैसे ही सुबह होती है रोहित फिर से पहले जैसा हो जाता है और रोहित गाउं की तरफ भागते हुए जाता है और वहाँ खड़े लोगों से नेहा के घर का पता पुछते हुए नेहा के घर पहुचता है रोहित तुम इतने घबराय हुए क्यों लग रहे हो सब ठीक तो है न रोहित बता है रोहित मैं बहुत डर गई थी कि कहीं वो शैतान भेडिया तुम्हें काट ना ले रोहित घबराते हुए बोलता है शैतान भेडिया नेहा रोहित को भेडिये वाली सारी बात बताती है रोहित भेडिये की बात सुनकर बहुत डर जाता है और सोचता है ए भगवान ये क्या हो गया अब मैं हर पूरण मासी की रात को एक भेडिया बन जाओंगा अगर मैंने कल रात वाली बात नेहा को बताई तो नेहा के माँ पिता जी तो क्या नेहा खुद मुझसे शादी करने के लिए इंकार कर देगी अब करूं तो क्या करूं तब ही वहाँ नेहा के पिता जी आ जाते है और बोलते है पिर नेहा के पिता जी चाय पीते पिते रोहित से बात करते हैं पिर अगले ही दिन दोनों खुशी-खुशी शेहर के लिए निकल जाते हैं शेहर पहुँचते ही रोहित नेहा को भेड़िये वाली बात बताता है नेहा पूरन मासी की रात मुझे जंगल में भेडिये ने काट लिया था और मैं भी एक भेडिया बन गया था और तुमने बताया कि वो भेडिया जिस किसी को भी पूरन मासी की रात को काट लेता है वो आने वाली हर पूर्णी मा को भेडिया बन जाता है अब तुम बताओ कि ये सब जानने के बाद तुम मुझसे शादी करोगी। हे भगपान जिसका डर था वही हो गया। पर रोहित मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और चाहे कुछ भी हो जाए, शादी तो तुमसे ही करूँगी। और वैसे भी पूरन मासी महीने में सिर्फ एक बार ही आती है। तो उस रात में तुम्हे कमरे में बंद कर दिया करूँगी। फिर ऐसे ही हसते प्यार करते कुछ दिन बीच जाते हैं। एक दिन नेहा को ओफिस में काम करते करते काफी देर हो जाती है। कि तभी रोहित नेहा के पास आता है और नेहा से बोलता है। नेहा कितना काम करोगी। टाइम देखा है। रात के ग्यारा बज रहे हैं। घर नहीं जाना क्या। बस रोहित पांच मिनट आप। फिर काम खत्म करके दोनों आफिस से बाहर आते हैं। रोहित नेहा को अपनी कार में बिठा कर उसे घर छोड़ने के ले जाता है कि तब ही नेहा को याद आता है कि आज तो पूरन मासी है नेहा रोहित से बोलती है रोहित मैं तो भूल ही गई थी कि आज तो पूरन मासी है रोहित घबराते हुए बोलता है ए भगवान हम तो आधी रात भी होने वाली है रोहित कार रोकता है और कुछी देर में उसके चेहरे का रंग बदलने लगता है उसके बड़े बड़े दात निकलने लगते है और वो धीरे धीरे भेडिये के रूप में बदलने लगता है रोहित कार से बाहर निकलाता है और नेहा से बोलता है नेहा मेरा अपने उपर काबू नहीं है इसलिए कुछ भी हो जाए तुम कार से बाहर मत निकलना रोहित जोर जोर से चिलाने लगता है रोहित की आवाज सुनकर नेहा से रहा नहीं जाता और वो कार से बाहर निकलाती है रोहित पूरी तरह से भेड़िये के रूप में आ जाता है और नेहा को देख कर बोलता है बहुत दिनों से प्यासा था अब मैं तुझे मार कर तेरे खून से अपनी प्यास बुझाओंगा अरे अरे रोहित मैं तो तुम्हारी नेहा हूँ न फिर तुम मेरा खून कैसे पी सकते हो और कुछ दिनों बाद तो हम दोनों शादी करने वाले हैं फिर तुम मुझे कैसे मार सकते हो भेडिया नेहा की एक भी बात नहीं सुनता और उसे मार कर उसका खून पी जाता है और फिर डरावनी डरावनी आवाजे निकालने लगता है कुछ देर में सुबह हो जाती है रोहित अपने रूप में आ जाता है और नेहा को मरा हुआ देखकर बहुत खबरा जाता है रोहित जल्दी से कार में बैठता है और अपने घर में पहुँचकर अपने आपको कमरे में बंद करके जोर-जोर से रोने लगता है कुछ देर बाद उसे अपने कमरे में एक डरावनी चुड़ैल दिखाई देती है जिसे देखकर रोहित के पसीने छूट जाते है ए भगवान अब ये डरावनी चुड़ैल कहां से आ गई रोहित मैं तुम्हारी नेहा हूँ रोहित हम दोनों तो शादी करने वाले थे ना फिर तुमने मुझे क्यों मार दिया मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ तुम मुझसे शादी कर लो रोहित ए भगवान ये मुझसे क्या हो गया नेहा तो चुड़ैल बन गई और खब ये मुझे नहीं छोड़ेगी कुछ दिन हो जाते हैं नेहा चुड़ैल के रूप में रोज रोहित को दिखाई देती थी और उससे शादी करने के लिए बोलती थी जिस वज़ा से रोहित बहुत परिशान रहने लगा एक दिन परिशान होकर रोहित एक तांतरिक बाबा के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है तांतरिक बाबा ध्यान लगाते हैं और फिर रोहित से बोलते हैं नेहा तुमसे बहुत प्यार करती थी और उसकी एक एक च्छा थी और वो एच्छा थी तुमसे शादी करना और जब तक तुम उससे शादी नहीं कर लेते वो ऐसे ही चुडायल बनकर भटकती रहेगी बाबा, अब मैं क्या करूँ? मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा बाबा, अब आप ही मेरी कुछ मदद कर सकते हो बाबा, कुछ ऐसा करो जिससे की मुझे चुडायल और भेडिये के काटी से मुक्ती मिल जाए और मैं फिर कभी भेडिया ना बन सकूँ हम, इसके लिए हमें पूरन मासी का इंतजार करना होगा कुछ दिन बाद पूरन मासी आती है और रोहित तांतरिक बाबा के पास जाता है बाबा अपनी शक्ती से चुडायल को महां बुला लेता है और जैसे ही आधी रात होती है रोहित का शरीर भेडिये के रूप में बदलने लगता है रोहित चुडायल से बोलता है नेहा, मेरा शरीर भेड़िये के रूप में बदल रहा है, क्या तुम अब भी मुझसे शादी करने के लिए तयार हो? मुझे बस तुम से शादी करनी है, फिर तांतरिक बाबा मंत्र पढ़ते हैं, और चुडैल की शादी भेड़िये से करा देते हैं, जैसे ही शादी हो जाती है, चुडैल को मुक्ती मिल जाती है, और वो हमेशा के लिए वहाँ से चली जाती है, पर तांतरिक बाबा जोर जोर स मंत्र पढ़ते रहते हैं और कुछी देर में रोहित भी अपने सामाने रूप में आ जाता है रोहित बाबा से बोलता है बाबा अभी तो सुभब भी नहीं हुई है मेरा शरीर भेड़िये के रूप से ठीक कैसे हो गया मेरे मंत्रों की शक्ति ने तुम्हें उस भेडिये के काटे से मुक्त कर दिया है और अब तुम कभी भी भेडिये की रूप में नहीं आओगे रोहित बहुत खुश होता है और तांत्रिक बाबा का धनेवाद करता है